हेलो रोस्तो मैं हूँ समीर और आप टेकर रहे हैं SGTV इंडिया स्वागत है आपका हम आज के वीडियो में जाने के नासा दूर के स्पेस्क्राफ्ट जैसे वाइजर 1 और वाइजर 2 इन स्पेस्क्राफ्ट से डेटा कैसी रिसीव करते है प्रित्पी पर मुझे इस टॉपिक का एडिया कैसे आया तो देखिए ये बात न्यू येर के दिन की है 1 जनुरी 2019 जब मैं स्पेस्क्राफ्ट वीडियो देख रहा था यूटूब पर फिर अचानक से मैं दिमाग में खाया लाया ये स्पेस्क्राफ्ट जैसे वोईजर 1 और वोईजर 2 हमारे प्रेट्वी से बहुत दूर है और वहां इंटरनेट भी नहीं है तो नासा इन सैटलाइट से डेटा कैसे रिसीव करते है फिर मैंने सोचा इस टॉपिक पर वीडियो बनाना चाहिए फिर क्या इस टॉपिक पर रिसेर्च करना चालू कर दिया मैंने हाला कि इस पर पहले ही वीडियो मिट टीवी इंडिया ने बनाया था बत अभी यूट्यूब पर सेर्च किया तो इनका वीडियो नहीं आ रहा है शायद किसी खारन प्राइवेट कर दिया होगा फिर मैंने सोच लिया चलो इस पर ऊह तक फोटो नेता है सेनों तो एक्सक्ट सेम रहता है सैटल्य के कारे में तीन कलर का फिल्टसा यह जाता है रैट !! ग्रीन और ब्लू जो कोई भी औप जैक्ट का फोटो क्लिक करने में युश जाता है और सैटलेट के कैमरा में आइडवान्स CCD कमबूटर चिप इंस्टार रहता है जो हमारे स्मार्ट फ़ोन में भी होता है बर इतना अइडवान्स नहीं होता जब हम स्मार्ट फोन से फोटो क्लिक करते है तो यही CCD चिप बहुत से पिक्सिल में लाकर उस फोटो को एक रेजलेशन में दिखाता है Advanced CCD Computer Chip लाको सेंसिटिव पिक्सिल से बना है जो इंसानों के बाल से भी ठीक और बहुत छोटा है यह CCD Computer Chip कैमरा का फोटो एनलाइस करने में मदद करता है और यही CCD Chip फोटो का Brightness को भी Measure करता है अगर फोटो ज़्यादा Dark में है तो इसे 0 नमबर दे दिया जाता है और अगर फोटो ज़्यादा Bright है तो इसे 100 नमबर दे दिया जाता है ऐसे ही Space में एक फोटो लेने के लिए लाको पिक्सल को अलग अलग नमबर दे देते है और यही लाको पिक्सल के नमबर को धरती पर Re-Assemble कर दिया जाता है इस नमबर को Binary Code बोलते है अब यह तो हो गया सैटेलाइट फोटो कैसे लेता है Space में अब यह फोटो धरती पर कैसे भेजा जाता है यह फोटो को धरती पर Frequency मतलब Radio Wave के मदद से भेजा जाता है यह Radio Wave बहुत कमजोर होता है इसलिए Radio Wave को कैच करने के लिए चाइंट स्पेस एंटिना बनाया गया जो की California, Australia और Spain में महुजुद है फिर यह पूरा डेटा मिलकर एक फोटो बनाता है अब आप सोच रहे होगे हम इस पेस में से तो Colorful Picture मिलता है तो यह कैसे? देखो, इसे भी Filter का मदद से Adjust किया जाता है जो की पहले ही बताया हूँ Red, Green और Blue बद पिच्चर को Color, उसके Brightness और Binary Code के मदद से Analyze करके Decide किया जाता है इस तरह NASA दूर की Satellite से या आपको पता था NASA इस तरह डेटा कलेक्ट करता है स्पेस में सैटेलाइट से अगर आपको पता था तो Hashtag Yes लिखिए कमेट में और अगर नहीं तो Hashtag No लिखिए तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टाटा, बाई बाई एन टेक कैर I hope आपको वीडियो पसंद आया हो, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा का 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 लिए देए होईक्नें का भीडियो पखकी सघ्रें जरीव हम्रे एंकूर को अब तक करता है × और एको करताना क का वीडियो पसंद आया है का भीडियो आपको वे खना शो करता है